हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? बढ़िया, मस्त रहिए, चुस्त रहिए और एंटरटेनमेंट का मज़ा लेते रहिए। अगर आपको ये कहा जाए कि TV की बहुएं जैसी देखने में लगती हैं, क्या वो रियल लाइफ में भी ऐसी ही होती हैं? जिन्हें आप TV शो में अनपढ़ का रोल या घरेलू औरत जैसा रोल या फिर जो है बहुत ज़्यादा डरी हुई, दुनियादारी की कोई नॉलेज नहीं, ऐसी उन्हें दिखाया जाता है, तो क्या वो रियल लाइफ में भी ऐसी हैं? कई बार जो फैंस होते हैं वो TV शो के हिसाब से उनके किरदार को समझने लगते हैं, वो सोचते हैं वो रियल लाइफ में भी ऐसी ही है। तो ऐसे में मैं बात करूंगी TV की कुछ बहुएं जो काफ़ी अनपढ़ और जो है दिखाई गई है काफ़ी डरी हुई हैं, तो ऐसे में क्या वो रियल लाइफ में भी ऐसी हैं? ऐसा नहीं है। रियल लाइफ में उनकी पढ़ाई को या उनकी जो है उन्होंने जो कोर्स किए हुए हैं उन्हें सुनकर आप शौक हो जाएंगे। तो चलिए पहुंचते हैं TV सितारों की बहू एक के रियल लाइफ में। सबसे पहले हम बात करेंगे प्यारी anupama की, जिसे आप स्टार प्लस पे बहुत ज़्यादा प्यार दे रहे हैं, जहां पे वो बहुत कम पढ़ी लिखी दिखाते हैं और दुनियादारी की उन्हें नॉलेज इतनी नहीं होती है। तो ऐसे में रियल लाइफ में भी क्या आपकी anupama ऐसी है? तो ये बात बिल्कुल गलत है। उन्होंने जो है ग्रेजुएशन की हुई है और यहाँ तक कि उन्होंने जो है होटल मैनेजमेंट का कोर्स भी किया हुआ है। तो ऐसे में जो है इतना ही नहीं, वो अपने हस्बैंड के साथ जो है बिजनेस में भी काफ़ी हेल्प करती हैं और काफ़ी अच्छे अच्छे आइडिया देती हैं। अब बात करते हैं आपकी दूसरी कलाकार की, वो कोई और नहीं, वो आपकी दया भाभी है, उर्फ disha vakani, जो कि काफ़ी लंबे टाइम से तारक मेहता में नज़र नहीं आ रही है। जैसा उनका रोल दिखाया गया था ऐसा लगा था जैसे कि वो बिल्कुल भी पढ़ी लिखी नहीं है, लेकिन आपको बता दें कि वो एक ग्रेजुएट है और यहाँ पे उन्होंने जो है अपने एक ट्यूशन भी जो है वो बच्चों को कई बार देती हुई नज़र आई है। अब बात करते हैं आपकी उससे भी बड़ी खबर की, यानी कि आपकी प्यारी भाभी जी घर पे हैं, जिन्हें आप जो है शुभांगी के नाम से जानते हैं। तो ऐसे में जो है इन्होंने भी ग्रेजुएशन की हुई है। ग्रेजुएशन के साथ साथ जो है इन्होंने जो है काफ़ी जो है कोचिंगें भी ली हैं कंपटीशन की। अब बात आती है आपकी प्यारी jiya maniek की। भाई इनका नाम सुनते ही जो है एक धड़कनें तेज हो जाती है, क्योंकि sarth nibana sarthiya जैसे शो में इनसे सीधी बहू आज तक मुझे कोई नहीं लगी और गूगल पे भी इनका नाम सबसे पहले आता है अगर कहीं बात की कौन सी बहू सबसे ज़्यादा अनपढ़ दिखाई गई है। भाई जो अपने पति का लैपटॉप धो सकती है तो आप समझ सकते हैं वो कितनी एजुकेटेड होगी TV शो में। अब बात करें उनकी एजुकेशन की, तो उन्होंने भी ग्रेजुएशन की हुई है और जो है उन्होंने एमबीए भी किया हुआ है। तो ऐसे में जो है फैंस शौक हो जाते हैं जब उनकी रियल लाइफ के बारे में देखते हैं। और जब jiya maniek का नाम आता है तो साथों साथ जो है देवोलीना का नाम खुद जुड़ जाता है, क्योंकि उन्होंने भी साथिया के शो में काम किया है, वो भी सीज़न वन में। तो उसी के बीच में जो है आपकी देवोलीना ने भी काफ़ी अच्छी पढ़ाई की हुई है। ग्रेजुएशन के साथ साथ उन्होंने जो है ज्वेलरी डिजाइन का भी कोर्स किया हुआ है। तो ऐसे में जो है, जो TV बहुएं आपको बहुत सीधी नज़र आती हैं, ज़रा उनसे डर के रहना। अब बात आती है अब साथिया की, आपके साथिया टू की, sneha jain की। भाई जो कि आपकी गहना का रोल कर चुकी है, उन्होंने भी जो है ग्रेजुएशन की हुई है। तो ऐसे में जो है ये TV सितारों की बहुएं, यानी कि कह सकते हैं सीधी सादी बहुएं, इतनी सीधी नहीं है रियल लाइफ में। अब बात आती है सबसे जो गवार दिखाई गई थी TV शो में, वो कोई और नहीं, वो है आपके प्यारी ratan rajput. इन्हें आप जो है अगले जन्म मोरे बिटिया बनाई हो जैसे शो में देख चुके हैं। तो ऐसे में जो है इन्होंने भी ग्रेजुएशन की हुई है और काफ़ी ज़्यादा स्पीकिंग कोर्सिंग भी किए हुए हैं। तो ऐसे में ये सितारे आपको जब नज़र आते हैं तो क्या आप इन्हें रियल लाइफ में ऐसा ही देखते हैं, या फिर जब आप इनका इंटरव्यू देखते हैं तो क्या ये TV शो की तरह ही इंटरव्यू करते हैं? सबसे पहले फिर हम बात करते हैं लास्ट आपकी amitrivedi की, जिन्हें आप जो है yeh rishta kya kehlata में अभी की माँ का रोल करते हुए देख रहे हैं, जहाँ पे इन्हें अनपढ़ दिखाया गया है और इसी वजह से घर वाले इन्हें कई बार ताना भी देते हैं और समाज में ये जल्दी से बोल नहीं पाती हैं। तो इनकी जो पढ़ाई की बात करें तो इन्होंने जो है एमबीए और ग्रेजुएशन दोनों की हुई है। तो ऐसे में रियल लाइफ में ये काफ़ी पढ़ी-लिखी है। देखा जाता है कि जो रियल लाइफ में काफ़ी पढ़ा लिखा होता है उसे जो है शो या मूवी या कहीं ऐड का अगर रोल मिलता है तो काफ़ी ज़्यादा उसे जो है गवार या कम पढ़ा लिखा दिखाया जाता है। आपका फेवरेट इनमें कौन है कमेंट करके ज़रूर बताइए। बाकी जानकारी के लिए डियर लाइक सब्सक्राइब दोनों बनता है।